Welcome all of you. कैसे हैं आप? हमने फोर्थ क्लास की ईवीएस की बुक लुकिंग राउंड या आसपास के chapter number 19 Abdul in the garden या जड़ों के जाल के पार्ट वन में जाना था कि Abdul छुट्टी वाले दिन अपने अब्बू के साथ बगीचे में मदद करने गया था। जैसे ही वो बगीचे की एक क्यारी से घास निकाल रहा था तो उसके साथ क्या हुआ, एक मटर की टहनी भी टूट गई। और तीन चार दिन बाद जब उसने देखा तो वो टहनी सूख गई थी। मटर की टहनी क्यों टूटी थी आपको याद होगा, जो उसकी सपोर्ट के लिए एक छड़ी लगा रखी थी वो गिर गई थी, इसलिए टहनी क्या हुआ था, टूट गई थी। Abdul को क्यारी से घास निकालने के लिए बहुत जोर लगाना पड़ रहा था क्योंकि घास की जड़ें मजबूत थीं। यह देखकर Abdul के मन में बहुत सारे प्रश्न पैदा हो गए। उनमें से कुछ प्रश्नों के बारे में हमने पार्ट वन में जाना था और प्रश्न जानने के लिए अभी हम आपकी ईवीएस की बुक का पेज नंबर 159 शुरू करेंगे। आप इस पेज को ओपन करें या फिर आप इसे अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। बच्चों सोचो जरा, which of the plants around you need regular watering? तुम्हारे आसपास किन पौधों को नियमित रूप से पानी देने की ज़रूरत है? आप ये जानते हैं आपके घर में क्यारी में जो फ्लावर्स लगा रखे हैं उनको रेगुलर वाटरिंग की ज़रूरत होती है। What will happen if nobody gives water to these plants? अगर इन पौधों को पानी ना दें तो क्या होगा? जिन पौधों को पानी की रेगुलर ज़रूरत है, यदि उनको पानी नहीं मिलेगा तो क्या होगा? पौधे सूख जाएंगे। आपको पता है पौधे क्यों सूख जाएंगे पानी ना मिलने से? क्योंकि पानी स्टेम की हेल्प से पौधों के पत्तों तक पहुंचता है और पौधा हरा भरा रहता है। Abdul realized that he never watered the huge neem tree. Abdul का ध्यान इस बात पर गया कि उसने तो कभी नीम के पेड़ को पानी नहीं दिया।
Where did it get its water from? नीम के पेड़ को पानी कहाँ से मिलता है? तो क्या आप ये बता सकते हैं? बच्चों, इन पेड़ों की जड़ें ज़मीन के अंदर बहुत गहरी होती हैं और ये जड़ें ज़मीन के अंदर जो पानी होता है उनको सोख लेती हैं। Which of the plants around you do not need watering? Where do they get water from? Make two guesses. तुम्हारे आसपास ऐसे कौन से पेड़ पौधे हैं जिन्हें पानी देने की ज़रूरत नहीं पड़ती? उन्हें पानी कहाँ से मिलता है? कोई दो अंदाज लगाओ। बच्चों, आपने अपने आसपास में ऐसे बहुत सारे पेड़ देखे होंगे जिनको पानी देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप उनके नाम लिखेंगे, पर इनको पानी कहाँ से मिलता है? मैंने पहले भी आपको बताया कि इन पेड़ों की जड़ें बहुत गहरी होती हैं और वो अपने ज़मीन के अंदर से पानी को ले लेते हैं। ऐसे पेड़ों में बरगद का पेड़, पीपल का पेड़, मैंगो का पेड़, आपने ये पेड़ देख रखे हैं। Abdul wondered whether radish was a root. Why did he think so? Abdul को यह सोचकर आश्चर्य हुआ, क्या मूली भी जड़ है? क्यों? तो आप बता सकते हैं कि मूली जड़ क्यों है? क्योंकि ये ज़मीन के अंदर होती है। Abdul ने देखा कि जैसे क्यारी से घास को उखाड़ना पड़ा था, मूली को भी ज़मीन के अंदर से ऐसे ही उखाड़ना पड़ा। Look at the pictures below and find out which of these vegetables are roots. नीचे दिए गए चित्र को देखो, पता लगाओ इनमें कौन सी सब्जियां पौधों की जड़ें हैं। इस पिक्चर को जरा ध्यान से देखें, ऐसी कौन सी सब्जियां हैं जो पौधों की जड़ें हैं। तो आप देखेंगे कि इसमें कैरेट यानी गाजर, रेडिश यानी मूली और बीटरूट यानी चुकंदर जो है वो पौधों की जड़ें हैं। Abdul has more questions. Nowadays Abdul keeps thinking about all kinds of plants that he sees. आजकल तो Abdul के दिमाग में पौधे ही घूमते हैं और उनके बारे में अनेकों सवाल भी उठते हैं। Abdul saw a plant growing out of a wall in school. He wondered. School की दीवार से एक पौधा निकलते देखकर Abdul सोचने लगा, How deep must the roots of this plant be going?
इस पौधे की जड़ें कहाँ तक जा रही होंगी? बच्चों, आप में से भी बहुत सारे बच्चों ने दीवारों पर उगे हुए पौधे ज़रूर देखे होंगे। बच्चों, इस पेड़ की जड़ें जहाँ तक दीवार है वहाँ तक जा रही होंगी और उसके बाद दीवार के नीचे ज़मीन में भी जा सकती हैं। How do the roots get water? इसकी जड़ों को पानी कहाँ से मिलता होगा? बच्चों, क्या कभी आपने ऐसा सोचा है कि ऐसे पौधों को पानी कैसे मिलता होगा? ये पौधे जो दीवारों पर उगते हैं, ये उसकी नीम से यानी कि दीवार की फाउंडेशन से पानी को चूसते हैं, या फिर जब बारिश पड़ती है तो उनसे भी इनको पानी मिलता है। How big will this plant grow? यह पौधा कितना बड़ा होगा? तो आप चित्र में देख सकते हैं कि ये पौधा कुछ मीटरों या फुटों में बड़ा होगा। What will happen to the wall? दीवार का क्या होगा? अगर ये पौधा बड़ा होता है तो दीवार में क्रैक्स आएँगे, आप चित्र में भी देख रहे हैं। और अगर ये बहुत बड़ा हो जाता है तो दीवार को तोड़ भी सकता है। Can you give the name of the plant in the picture? सामने के चित्र में दिखाए गए पौधे को पहचानो और नाम बताओ। तो आप पहचान गए होंगे, ये पीपल का पेड़ है। Have you ever seen a plant growing from a crack in a wall? क्या तुमने कभी किसी दीवार की दरार से कोई पौधा उगते हुए देखा है? Where was it? कहाँ पर? Did you have any questions when you saw it?
उसे देखकर क्या तुम्हारे मन में कोई सवाल उठा? बच्चों, आपने ज़रूर कहीं ना कहीं किसी दीवार पर ऐसा पौधा देखा होगा और आपके मन में शायद कोई क्वेश्चन भी आया होगा।
अगर कोई सवाल उठा है तो आप यहाँ पर उसे लिख सकते हैं। What were some of your questions? Ask elders and find the answers. Find out the name of the plant you saw. कुछ प्रश्न बताओ, अपने बड़ों से उनके उत्तर पता करो, उस पौधे का नाम पता करो जिससे तुमने देखा। तो बच्चों, आप ये करने में अपने बड़ों की हेल्प लें।
Abdul saw a huge tree that had fallen on the road side. Abdul ने देखा कि रास्ते में एक बहुत बड़ा पेड़ गिरा हुआ था। He remembered the neem tree in his courtyard. He could see some of its broken roots. उस पेड़ की कुछ टूटी हुई जड़ें भी दिखाई दी। उसे अपने घर का नीम का पेड़ याद आ गया। Abdul थॉट, Abdul ने सोचा, would someone have uprooted such a big tree or would it have fallen on its own? क्या इतने बड़े पेड़ को किसी ने उखाड़ा होगा या अपने आप ही गिर गया? बच्चों, क्या लगता है, जरा पिक्चर को ध्यान से देखें। ये पेड़ बहुत पुराना लगता है और चांसेस हैं कि इसे कोई उखाड़ भी सकता है या फिर कोई तेज आंधी ने इसे उखाड़ दिया है। आपने वीडियो को ध्यान से देखा। Thanks a lot.